हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो में हम बात करेंगे SHIBA INU से जुड़ी कुछ लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, और यहाँ पे बात करेंगे CRYPTO बिल को लेकर कल जो अपडेट निकल के आने वाली है तो उसके ऊपर भी डिटेल्स में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो का बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, पूरा एंड तक वीडियो को देखते रहिएगा। बाकी अगर पहले बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो मेक श्योर अपने चैनल को सब्सक्राइब करके रख दिया होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको रेगुलर बेसिस में से अपडेट्स मिलते रहेंगे, जिससे आने वाले टाइम में आप बहुत अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट भी ले सकते हो। बाकी टेलीग्राम चैनल को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो फिर टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आपको चैनल सब्सक्राइब क्यों करनी है वो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो कि सोलाना का जो हमने सिग्नल दिया था वहाँ से हमारे जितने भी सब्सक्राइबर्स ने हमारे कहने पर सोलाना में एंट्री लिया था, तो अभी इस टाइम पे आपका टू ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है टेन एक्स के साथ। और ऐसे सिग्नल्स जो है हम रेगुलर बेसिस में अपने चैनल में देते रहते हैं, जिससे हमारे सब्सक्राइबर बहुत अच्छा खासा यहाँ से पैसे भी कमा रहे हैं। तो अगर आपको भी ऐसे प्रॉफिट करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर से कर सकते हो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है, कोई भी पैसे नहीं लगेंगे। अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो फिर आपको डेली बेसिस में ऐसे सिग्नल्स जो है मिलते रहेंगे। बाकी अगर मेटिक के बात करोगे तो फिर मेटिक में भी हमारे सब्सक्राइबर्स का 200% का प्रॉफिट हुआ है टेन एक्स के साथ। दो दिन पहले मैंने ही वीडियो डाला था मेटिक के ऊपर, मैंने आपको बोला था कि आपको अगर मेटिक में एंट्री लेनी है तो फिर आप ले सकते हो। तो जितने भी लोगों ने हमारे कहने पर मेटिक में एंट्री लिया था उनका बहुत अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट भी हुआ था। तो मेटिक का जो वीडियो होगा वो मैं यहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा प्रूफ के तौर पर, तो आप उसको भी देख सकते हो। मैं एक शॉर्ट फ्रेम में डाल दूंगा ताकि आप सबको पता लग जाए कि आप लोग अगर हमारे कहने पर एंट्री लेते हो तो फिर आपका यहाँ से कितना अच्छा खासा प्रॉफिट भी होता है। ठीक है, तो बात कर लेते हैं पहले CRYPTO बिल को लेकर। तो पहले भी मैंने एक वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि इंडिया में CRYPTO बिल को लेकर जो भी अपडेट्स निकल के आ रही थी उसके ऊपर, और यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स जो है गवर्नमेंट की तरफ से रखा गया था, जो टेन पॉइंट्स थे उनके ऊपर भी हमने पहले डिस्कस किया था। तो कल के डेट में यानी कि दिसंबर 17 को CRYPTO में figure on RBI central board meet agenda on December. तो यहाँ पे लखनऊ में क्या होगा कि कल एक मीटिंग होगा CRYPTO बिल को लेकर, आरबीआई सब लोग जो है यहाँ पे बात करेंगे कि CRYPTO को क्या किया जाए। तो यहाँ पे जो मैं उम्मीद यही कर रहा हूँ कि बहुत जल्द CRYPTO को लेकर जो भी अपडेट्स होगी वो हमारे सामने निकल के आ जाएगी। तो पहले क्या हुआ था कि CRYPTO का जो भी बिल था वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं था, यानी कि उसमें जो है कुछ ऐसे प्रिपरेशन नहीं थी जिसके कारण बिल को इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। तो यहाँ पे जो है I think government ने सब कुछ ठीक कर लिया होगा, तो फिर बहुत जल्द आपको CRYPTO बिल के ऊपर कुछ रेगुलेशंस देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी होगा वो पॉजिटिव निकल के आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट का ऑलरेडी कहना है कि CRYPTO इंडिया में बैन करना इम्पॉसिबल होगा, तो CRYPTO को यहाँ पे रेगुलेट किया जाएगा। ठीक है, तो कोई भी टेक्नोलॉजी अगर अच्छे से काम कर रही है तो फिर उसको बैन करना करना इसका कोई भी सोल्यूशन नहीं है। तो उसके ऊपर कुछ रेगुलेशंस लाया जाएगा। तो रेगुलेशंस क्या होती है वो फाइनलाइज हो जाएगी जब CRYPTO का बिल जो है यहाँ पे हमें सामने देखने को मिल जाएगा। बाकी आरबीआई को लेकर जो भी यहाँ पे अपडेट्स निकल के आएगी कल के डेट में वो मैं तुरंत अपने चैनल में भी डाल दूंगा। बाकी कोई भी यहाँ पे टेंशन वाली बात नहीं है। अभी मार्केट आप देख सकते हो कि एक बुल रैली के स्टार्ट में है, तो फिर देख सकते हो कि अभी अगर ऐसे कोई भी एक निगेटिव न्यूज़ ना आए तो फिर यहाँ पे मार्केट के अंदर आपको एक अच्छा खासा रैली देखने को भी मिल सकता है।
इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो चीफ है गीता गोपीनाथ, तो उनका यही कहना है कि बैनिंग क्रिप्टो पोजेस चैलेंजेस, तो बैन करना क्रिप्टो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाएगा इंडिया के अंदर। तो इंडिया के अंदर अगर आपको पता होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंडिया में क्रिप्टो करेंसीज का यूज़ करते हैं, तो उनका भी यही कहना है कि इंडिया में CRYPTO ban नहीं हो सकता, लेकिन आप क्रिप्टो के ऊपर कुछ ऐसे रेगुलेशंस जो है ला सकते हो, ठीक है। We are proving to be challenge for emerging markets and that strong regulation was needed for the sector. तो उनका ये भी यही कहना है कि कुछ स्ट्रॉन्ग रेगुलेशंस जो है इसके ऊपर आनी चाहिए, तो आप क्रिप्टो को जो है यहाँ पे बैन नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे और भी बहुत सारे बड़े बड़े लोगों का यही कहना है कि क्रिप्टो को इंडिया में बैन नहीं किया जा सकता, क्योंकि क्रिप्टो के ऊपर जो है बहुत सारे लोग यहाँ पे निवेश करते हैं, तो इसके ऊपर जो है कुछ रेगुलेशंस हमें देखने को जरूर ज़रूर मिल जाएगा आने वाले टाइम के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ये रही क्रिप्टो न्यूज़ को लेकर जो भी अपडेट्स निकल के आ रही थी उसके ऊपर। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे SHIBA INU से जुड़ी कुछ लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। SHIBA INU की अगर बर्निंग की अगर आप बात करोगे तो फिर बर्निंग जो है यहाँ पे लगातार हो रही है। In the past hour there have been total of one one nine four nine zero triple zero Shiba token burn in one transactions. तो पहले क्या हुआ था कि जितने भी एनएफटी नेम चेंज हो उसके अंदर हमें शिबा बर्निंग देखने को मिल रहा था, तो अभी और भी SHIBA INU यहाँ पे बर्न हो रही है। तो बहुत जल्द ऐसे अगर बर्निंग होगा तो फिर SHIBA INU का सर्कुलेटिंग सप्लाई भी आपको बहुत कम होता हुआ दिख जाएगा, जिसके कारण SHIBA INU के अंदर आपको एक अच्छा खासा रैली देखने को भी मिल सकता है। बाकी यहाँ पे SHIBA INU सिर्फ यहाँ पे बर्न नहीं हो रही है शिबा इकोसिस्टम के अंदर, बाकी बहुत सारे ऐसे ओनर्स है SHIBA INU का, जितने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ है वो अपने एंड से भी SHIBA INU को यहाँ पे बहुत बड़ी अमाउंट में बर्न कर रहे हैं। तो बर्निंग अगर ऐसे लगातार होते रहेगी तो फिर इसका सर्कुलेटिंग सप्लाई भी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, तो आपको प्राइस के ऊपर एक इफेक्ट पड़ता हुआ भी दिख सकता है। SHIBA INU के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल का अगर आप देखोगे तो फिर यहाँ पे एक पोस्ट जो है उन्होंने यहाँ पे टैग किया है, जहाँ पे शिबा स्वैप डेक्स के बारे में लिखा हुआ है। तो शिबा स्वैप डेक्स क्या है अगर आपको नहीं पता है तो SHIBA INU का पहले से ही यहाँ पे शिबा स्वैप जो है लॉन्च हो गया था। तो शिबा स्वैप में होता क्या है कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि SHIBA INU में जो है जब भी कोई भी नेम चेंज होगी एनएफटी के अंदर तब यहाँ पे बर्निंग जो है हमें देखने को मिलता है। तो ऐसे जो है बर्निंग हमें लगातार देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे शिबा स्वैप और भी ऐसे बहुत सारे शिबा इकोसिस्टम के अंदर बहुत सारे इंप्रूवमेंट जो है लाया जा रहा है। जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि मेटावर्स के अंदर भी कुछ गेमिंग का यहाँ पे बात चल रही थी SHIBA INU के अंदर। तो ये सब चीज़ें जब यहाँ पे फाइनलाइज हो जाएगी तब आपको SHIBA INU के अंदर बहुत बड़ी एक स्पाइक देखने को भी मिलेगा। और ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े यूएस के इन्वेस्टर्स है जो यहाँ पे SHIBA INU के अंदर भी बहुत बड़ी अमाउंट में इन्वेस्ट भी कर रहे हैं। तो कुल मिला के बात यही हो जाती है कि SHIBA INU को लेकर बहुत सारी ऐसे पॉजिटिव और इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही है, जिसके कारण आने वाले टाइम में आपको SHIBA INU के प्राइस में एक अच्छा खासा स्पाइक देखने को भी मिलेगा। अगर आप अभी बहुत ज़्यादा लॉस में चल रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि अभी आप और भी ज़्यादा SHIBA INU को एकुमुलेट कर सकते हो। SHIBA INU की लिस्टिंग की अगर आप बात करोगे तो फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कि बिट स्टाम्प एक बहुत बड़ा जो है क्रिप्टो एक्सचेंज है, उनका यही कहना है कि वो लोग SHIBA INU को बहुत जल्द अपने एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट करेंगे।
As you know we need to postpone our Shiba Inu listing, we have been having some technical difficulties with the integration. ठीक है, तो यहाँ पे उनके एक्सचेंज में कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स चल रही है जिसके कारण उन्होंने SHIBA INU को अभी लिस्ट नहीं किया है। तो उनका यही कहना है कि बहुत जल्द वो SHIBA INU को अपने एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट कर रहे हैं। तो ऐसे और भी बहुत सारे एक्सचेंज जो है हमें देखने को मिला है जो SHIBA INU को अपने एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट कर रही है। तो बिट स्टाम्प के अंदर जब SHIBA INU लिस्ट हो जाएगा तब आपको SHIBA INU के अंदर बहुत अच्छा खासा एक रैली देखने को मिलेगा। बाकी और भी ऐसे बहुत सारे एक्सचेंजेस है जिनके ऊपर SHIBA INU लिस्ट होगा। अगर रॉबिनहुड की बात करोगे तो फिर रॉबिनहुड भी 2022 में SHIBA INU को अपने एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट कर सकता है। बाकी कभी भी रॉबिनहुड यहाँ पे लिस्ट कर सकता है, क्योंकि अगर रॉबिनहुड का और SHIBA INU का अगर कुल मिला के देखोगे तो फिर रॉबिनहुड का जो उनका पूरा ओवरऑल वैल्यूएशन है वो SHIBA INU से बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, तो इस कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो फिर रॉबिनहुड जो है SHIBA INU को बहुत जल्द अपने एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट करेगा। अगर रॉबिनहुड के अंदर भी SHIBA INU लिस्ट हो जाता है तो फिर SHIBA INU के अंदर आपको एक अच्छा खासा रैली देखने को भी मिल सकता है। बाकी मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगा, अगर आपको SHIBA INU अगर आप होल्ड करके रख रहे हो तो फिर आप इसको होल्ड करके ज़रूर से रखना, क्योंकि आने वाले टाइम में शिबा आपको बहुत अच्छा खासा रिटर्न भी बना के दे सकता है। तो ये जो अपडेट है मैं, मैं ये उनके लिए दे रहा हूँ जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स ने ऑलरेडी SHIBA INU में बहुत ऊपर एंट्री लेकर रखा हुआ है, तो मैं उनको यही बोलना चाहूँगा टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, आने वाले टाइम में शिबा आपको बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट भी बना के देगा। बाकी अगर आपको ऐसे अपडेट्स अच्छे लगते हैं तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना, मैं डेली बेसिस में ऐसे अपडेट्स जो है आपके लिए लेके आता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी किसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।